हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड करते हैं 100% free of cost high quality educational videos of K twelve यानी किंडरगार्टन से लेकर class 12, CBSE board English medium all subjects. Hindi medium के students Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जाकर बढ़िया फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं, जो क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व तक की क्लासेस में पढ़ रहे हैं, यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड के बच्चे। अगर आपको नोट्स डाउनलोड करना है तो आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट कर सकते हैं class six to twelfth Hindi medium and English medium के बेस्ट नोट्स के लिए। मेरा नाम है जीशान, मैं हूं आपका मैथ्स मेंटोर। आप सभी का आज के बढ़िया वाले सेशन में स्वागत करता हूं भाई। आज हम अटेम्प्ट करने जा रहे हैं chapter number eight sequences and series of class 11th के examples, और यहां हम फोर फाइव सिक्स सेवन चार examples करने वाले हैं। सर जी आपके सामने आपके लिए भाई प्रस्तुत है एग्जाम्पल नंबर फोर। अगर आपने प्रीवियस Video नहीं देखा है तो देख लो, बहुत नुकसान उठाओगे वरना बेटा बहुत लॉस में जाओगे। तो सर जी क्वेश्चन नंबर फोर बताओ आप क्या है, या एग्जाम्पल नंबर फोर। एग्जाम्पल कह रहा है find the tenth and nth term of this AP. चलो एपी नहीं जीपी, यार मैं बार बार भूल जाता हूं। यहां पूरी लाइन बाय लाइन लिखेंगे बेटा, आप थोड़ा सा स्पीड बढ़ा लेना, अगर आपको स्लो लगे ना सेशन तो आप स्पीड बढ़ा लेना। और बेटा आप लाइक कर दो Video को, लाइक नहीं करते हो यार। तो गिवन क्या है सर जी, हमें गिवन जीपी गिवन है, ठीक है। हमें क्या गिवन है सर, जीपी। जीपी बोले तो एक हमें, एक हमें प्रोग्रेशन दिया है, एक सीक्वेंस दिया है जो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है, ठीक है। डन सर, लिख लेते हैं five comma twenty five comma one twenty five comma dot dot dot, infinite GP है ये, ठीक है। दिस इज इनफाइनाइट जीपी, हमने डॉट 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 लगा दिया, ठीक है। अब क्या होता है जीपी में सबसे पहले हमें दो चीजें निकाल के लिखनी चाहिए। सबसे पहले फर्स्ट टर्म और कॉमन रेशियो। तो हम क्या लिखेंगे बेटा, let let A be the first term, पूरा प्रॉपर लाइन बाय लाइन लिखेंगे, A be the first term. तो फर्स्ट टर्म ए क्या हो जाएगा सर, ए हो जाएगा फर्स्ट टर्म फाइव, तो A is equal to five. And R be the common ratio, R be the common ratio. जो आर है उसको हमने क्या मान लिया बेटा, कॉमन रेशियो मान लिया, ठीक है। तो आर क्या आएगा सर, क्वेश्चन मार्क। आर कैसे निकालते हैं, आर निकालने का तरीका होता है, मैं फिर बोल देता हूं, कॉमन रेशियो निकालने का तरीका सिंपल है, किसी भी टर्म को उसके पीछे वाले से डिवाइड कर दो, किसी भी टर्म को उसके पीछे वाले से डिवाइड कर दो। 25 को 5 से डिवाइड कर दो, 125 को 25 से डिवाइड कर दो। मैं फिर बोल रहा हूं, किसी भी टर्म को उसके पीछे वाले से, जैसे मैंने 25 को बेटा 5 से डिवाइड कर दिया, कितना आया सर 5।
तो आर क्या आ गया बेटा, आर आ गया फाइव। और हाँ एक चीज और लिख लेना, एक चीज और लिख लेना, आर जो है वो फाइव है मतलब वन से ज्यादा है, आर ग्रेटर देन वन आया सर, आर ग्रेटर देन वन आया, ठीक है। आर फाइव है तो आर हमारा वन से ज्यादा आया, ठीक है, ठीक है, डन सर। अब आगे बढ़ते हैं, इन्होंने कहा एनथ और टेंथ टर्म निकालो। क्वेश्चन है क्या सर, जल्दी से लिखते हैं अपन। क्वेश्चन हमारा है कि भैया फाइंड टेंथ टर्म, ठीक है। टेंथ टर्म को अपन कैसे डिनोट करते हैं सर, बेटा सुनो ध्यान से, यहां सर टेंथ टर्म को ए और उसके नीचे टेन, सर ये है ए टेन यानी टेंथ टर्म, ठीक है। इसके साथ साथ हमें ना फाइंड करना है एनथ टर्म, एनथ टर्म, और एनथ टर्म को किससे डिनोट करते हैं बेटा, ए और नीचे एन। क्या सर, ए और नीचे एन, तो सर ये ए टेन और ए एन हमें निकालना है। आओ शुरू करते हैं, ठीक है, डन सर। तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए सबसे पहले बेटा, एनथ टर्म का फॉर्मूला फॉर अ जीपी। तो हमें पता है सर, <clears throat> हमें पता है, we know that, we know, we know, अरे भैया काहे के लिए बिगड़ रहे हो, we know A N for GP is A R की पावर एन माइनस वन, ये ए एन का फॉर्मूला होता है, ठीक है, जीपी के लिए। एपी के लिए A plus N minus one D होता है, वो तो क्लास टेंथ में पढ़ी थी सर हमने, ठीक है। तो सर जी ये जीपी के लिए ये फॉर्मूला होता है। <laughs> वैल्यू रख दो, मुझे पहले ए टेन निकालना है, क्या निकालना है, ए टेन। तो एन की जगह बेटा सबसे पहले अपन लिखते हैं टेन, ठीक है। एन की जगह जैसे ही टेन लिखा बेटा क्या आएगा, A ten is equal to A R की पावर टेन माइनस वन मतलब नाइन। ए और आर की वैल्यू रखो, ए है बेटा हमारा फाइव, आर है बेटा हमारा फाइव, ठीक है। तो ये हो जाएगा बेटा फाइव इंटू आर फाइव है, फाइव की पावर नाइन, एक फाइव ये, नौ फाइव ये, तो फाइव की पावर टेन आंसर क्या है बेटा, फाइव की पावर टेन, ये हमारा क्या हो गया बेटा आंसर, ये हमारा हो गया टेंथ टर्म यानी ए टेन। डन है? हाँ सर डन है। चलो नेक्स्ट सर ए एन निकालो। अब अब they are saying A N निकालो, तो वो भी कर लेंगे सर। ए एन का मतलब है यही, तो इसी में वैल्यू कर दो, ये हमारा फर्स्ट हो गया। अब बेटा ये हमारा फर्स्ट आंसर हो गया। सेकंड आंसर क्या है, सेकंड सेकंड क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन है ए एन, एन से टर्म निकालो। तो यार ए एन तो इजीली निकल जाएगा, इसमें तो कुछ है ही नहीं है। ए एन क्या होता है सर, ए एन होता है ए आर की power n minus one, N की जगह एन चलेगा और कुछ नहीं। ए बेटा हमारा फाइव है इंटू आर बेटा हमारा फाइव है, फाइव की पावर एन माइनस वन। बेटा ध्यान से सुनो, फाइव की पावर वन और फाइव की पावर एन माइनस वन दोनों के बेसिस सेम है, मल्टीप्लाई में है तो पावर ऐड हो जाएंगी। फाइव की पावर यहाँ वन है और यहाँ एन माइनस वन है, ऐड कर दो एन और एन माइनस वन को ऐड कर दो, वन और वन, वन एन माइनस वन, तो ये दोनों कट जाएगी। आंसर क्या है बेटा, आंसर आया फाइव की power n, this is our answer. यहां हमारा पहला एग्जाम्पल खत्म हो गया।
बेटा एनथ टर्म है फाइव की पावर एन, टेंथ टर्म है फाइव की पावर टेन। चलो भैया यहाँ हो गया खत्म हमारा एग्जाम्पल नंबर वन। चलते हैं एग्जाम्पल नंबर टू, यानी मतलब एग्जाम्पल नंबर फोर कंप्लीट हो गया है। एग्जाम्पल नंबर फाइव देखते हैं sir ji. This is example number five and let us read it aloud. Which term of the GP up to n terms is this? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बच्चा, बहुत शानदार क्वेश्चन है। सबसे पहले हमें दिया क्या है हम वो लिखेंगे सर जी। हमें जीपी दी है, क्या है गिवन, तो हम लिखते हैं बेटा गिवन, एरो लगा के हम लिखते हैं बेटा हमें जीपी गिवन है, ठीक है। हमें क्या गिवन है सर, हमें एक जीपी गिवन है और वो जीपी क्या है सर जी, यहां लिख लेते हैं, वो है two eight thirty two comma dot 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 up to n terms. कितने टर्म्स हैं इसमें, बहुत सारे टर्म्स हैं, एन टर्म्स हैं, ठीक है, एन कुछ भी हो सकता है। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, इनकी आइडेंटिटीज क्या है, इनकी पहचान क्या है सर। इसकी पहचान है ये फर्स्ट टर्म है यानी ए वन, क्या है बच्चा ए वन। इसकी सेकंड टर्म है, सेकंड इसकी आइडेंटिटी है सेकंड टर्म मतलब ए टू। इसकी आइडेंटिटी है बेटा थर्ड टर्म यानी कि ए थ्री, ठीक है। इन्हीं टर्म्स में बहुत सारे टर्म्स लिखे हुए हैं, इन्हीं में कहीं ना कहीं एक टर्म ये भी है one three one zero seven two, ध्यान से सुनना जी सर। इन्हीं में कहीं हमारे पास एक टर्म दिया गया है, क्या सर, हमारे पास एक टर्म यहीं कहीं इन्हीं में one three one zero seven two, one three one zero seven two, ये इन्हीं में टर्म कहीं ना कहीं है, two eight thirty two sixty four जो भी है इन्हीं में छुपा हुआ है। अब ये कौन सा टर्म है हमें नहीं पता, इसलिए हम कॉमा लगा के आगे डॉट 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 लगा देंगे। भैया हो सकता है बीच में कहीं हो तो ये डॉट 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 लगा दिया और लिख दिया बेटा एन टर्म। समझ में आ गई बात? यस सर। मैं फिर बोलूंगा, इस पूरी पूरी जो अपन को प्रोग्रेशन दिया है उसी में कहीं ना कहीं ये है। और हमसे पूछा गया बताओ विच टर्म इज दिस, ये इस सीरीज का या इस सीरीज का नहीं, इस प्रोग्रेशन का, इस जीपी का कौन सा टर्म है। कौन सा मतलब बताता हूं आपको, ये फर्स्ट है, ये सेकंड टर्म है, ए टू, ये थर्ड टर्म है। अरे भैया इसकी तो कोई आइडेंटिटी हमें पता ही नहीं है, तो हम इसको क्या मान लेंगे बेटा, इसको मान लेंगे ए एन। हमें एन निकालना है, हमें यहां एन निकालना है। ये एन क्या है, एन पता क्या होता है, एन होता है पहचान, कि थर्टी टू की पहचान है थर्ड, थ्री, ए थ्री का मतलब है थर्ड, ये थर्ड पोजीशन पे, ये थर्ड टर्म है, है ना। एट की पहचान है two, A two, A two मतलब सेकंड, ये सेकंड टर्म है। इसकी पहचान है ए एन, एन क्या है बस ये पता लगा लो, पता चल जाएगा कि ये टर्म, ये जो नंबर है, ये जो टर्म है, ये इस सीरीज, इस प्रोग्रेशन का कौन सा टर्म है। चलो आओ कैसे पता करेंगे सर, इजीली कर लेंगे सर। हमारे पास फर्स्ट टर्म क्या है, let A be the first term, let A be the first term. हमने मान लिया कि ए जो है हमारा फर्स्ट टर्म है, और फर्स्ट टर्म क्या है इन सब में, टू। तो ए क्या आया बच्चों, ए आया हमारे पास टू, ठीक है।
है ना, and R be the common ratio, R be the common ratio. R मान लेते हैं सर हमारा क्या है, कॉमन रेशियो है। कॉमन रेशियो कैसे निकलता सर? इजी है, कॉमन रेशियो आर निकालने के लिए कुछ नहीं, अभी सिखाया बेटा, किसी भी टर्म को सीरीज के किसी भी टर्म को उसके पीछे वाले टर्म से डिवाइड कर दो। 8 डिवाइडेड बाय 2, 32 डिवाइडेड बाय 8, किसी भी टर्म को उसके पीछे वाले टर्म से डिवाइड कर दो। 8 डिवाइडेड बाय 2 बेटा 4 आएगा। आर कितना आया? 4। मैं फिर बोल रहा हूं आर इज 4। 32 को उसके पीछे वाले 8 से डिवाइड कर दो तब भी 4 आएगा। और एक चीज और ध्यान रखना, एक चीज और लिख लो बेटा, यहां आर जो है वो ग्रेटर देन 1 आया। आर क्या है बेटा? 4 आया जो ग्रेटर देन 1 है। यहां सम निकालने की वैसे तो बात नहीं हो रही, तो सम का अगर कुछ होता तो यहां सम का formula R is greater than 1 वाला लगाते हम। सम के तीन अलग अलग फॉर्मूले हैं, प्रीवियस Video देख लो आपको समझ में आ जाएगा। ओके, अब यहां पर हमें A N is equal to, यहां से सुनना ध्यान से, yes sir, A N is equal to 131072, ये है हमारे पास। और इसका एन पता करना, ये एन क्या है, 15 है, 10 है, 12 है, क्या है हमें नहीं पता, ठीक है। इसके नीचे बेटा हम इसका फॉर्मूला लिखेंगे। क्या होता है फॉर्मूला ए एन का दोस्त? ए एन का फॉर्मूला होता है ए आर की power n minus one, A into R की power n minus one is equal to 131072। Clear है? हाँ सर क्लियर है। आगे चलते हैं, ध्यान से सुनिएगा जी सर, आगे चलते हैं। अब हमें ये एन निकालना है with the help of this calculation, और हम आराम से निकाल देंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। ए हमारे पास 2 है तो हम यहां 2 लिख देंगे, ठीक है। आर हमारे पास 4 है तो हम यहां लिख देंगे बेटा 4 की power n minus one is equal to 131072। 2 वहां जा सकता है, हाँ सर, 4 की पावर एन माइनस वन। थोड़ा सॉल्व करना सिखाऊंगा आपको, नहीं तो आप क्रिटिकल समझ लोगे इसको। 2 जाएगा, डिवाइड करेगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा सिक्स और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, ये आया। 2 गया उधर डिवाइड करा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, ये आ गया। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, सुनते जाना जी सर। अब ये 4 की पावर समथिंग है, अगर एलएचएस में 4 की पावर समथिंग है तो बेटा ये भी फिर 4 की पावर समथिंग बन सकता है। ये थोड़ा दिमाग लगाओ, ये भी 4 की पावर समथिंग बन सकता है। आओ बनाते हैं सर, ध्यान से सुनना जी सर। 6 5 5 3 6, 6 5 5 3 6, हम समझ गए सर इसको फोर की पावर समथिंग बनाना है और ये होगा। तो अब हम इसका एलसीएम, एलसीएम जिसको कहते हैं, ऑल्दो एलसीएम नहीं होता, प्राइम फैक्टराइजेशन होता है, तो हम इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे और टू से नहीं करेंगे सर, हम सिर्फ फोर से करेंगे, हमें सिर्फ फोर चाहिए। तो हम क्या करेंगे, फोर से शुरू करेंगे। फोर वन ज़ा फोर, टू बचा, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, वन बचा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, थ्री बचा, फोर एट ज़ा थर्टी टू, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। सर ये आया फोर से डिवाइड करने पर, ठीक है, डन सर। अब फिर से फोर से करेंगे तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ठीक है, जीरो जीरो लगेगा बेटा, क्योंकि फोर फोर ज़ा सिक्सटीन डिवाइड हो जाएगा, फोर से थ्री डिवाइड नहीं होगा, मुझे एट भी लेना पड़ेगा तो जीरो लगाना पड़ेगा। कई लोग यहीं गड़बड़ करेंगे। फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है, डन। अब सर यहाँ फिर से फोर से होगा, फोर वन ज़ा फोर, जीरो, फोर टू ज़ा एट, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फिर से फोर से होगा सर, फोर टू ज़ा एट, ठीक है, टू बचा, और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर से फिर होगा बेटा, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर से फिर होगा बेटा, फोर वन ज़ा फोर, फोर, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर से फिर होगा बेटा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर से फिर होगा बेटा, फोर वन ज़ा four. So we do have how many fours, हमारे पास एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, यानी ये होगा फोर की पावर एट बेटा। Four raise to the power n minus one is equal to four raise to the power eight, ये होगा फोर की पावर एट, देख लो, है ना, डन सर। क्या करें, अब तो खेल खत्म हो गया बेटा। यहां बेस है फोर की पावर समथिंग, यहां बेस है फोर की पावर समथिंग, दोनों इक्वल है, पावर इक्वल हो जाएंगी बेटा। N minus one is equal to eight हो जाएगा, n minus one और एट इक्वल हो जाएगा, n की वैल्यू क्या आई बेटा, नाइन, और यही हमारा आंसर है कि ये जो टर्म है ना, ये नाइन्थ टर्म है। तो अपन आंसर क्या लिखेंगे, नाइन्थ टर्म। फिर अपन लिखेंगे therefore one three one zero, one three one zero seven two is ninth term of, ninth term of given GP, of given GP, जो हमें जीपी दी गई है उसका नाइन्थ टर्म है ये नंबर। चलो भैया ये कंप्लीट हो गया, जल्दी से देख लो, we are done with this. अब चलेंगे हम नेक्स्ट एग्जाम्पल के पास, <clears throat> एग्जाम्पल नंबर सिक्स, ठीक है, इसको इरेज करता हूं बेटा मैं, आई एम इरेजिंग दिस। <clears throat> ये रहा एग्जाम्पल नंबर सिक्स, ठीक है भैया। In a GP, the third term is 24 and sixth term is 192. Find the 10th term. अगर आपको ध्यान आ रहा हो ना तो ये क्लास टेंथ के चैप्टर एपी के जैसे ही क्वेश्चंस है, मजा आ रहा है इनको करने में, ठीक है, डन सर। चलो भैया शुरू करते हैं। तो बेटा सबसे पहले हमें जीपी में थर्ड टर्म दिया, तो ए और आर को लेट करना पड़ेगा कि भैया ए हमारा फर्स्ट लिखना पड़ेगा, ये लाइन तो आपको लिखनी पड़ेगी, let A be the first term, ठीक है, A be the first term, ये लाइन आपको बार बार हर क्वेश्चन में लिखनी पड़ेगी। And R be the common ratio, R be the common ratio, ठीक है, ए हमारा फर्स्ट टर्म हो गया, आर हमारा कॉमन रेशियो हो गया, ठीक है। अब हम आगे बढ़ सकते हैं। तो सर जी हमें क्या गिवन है? हमें गिवन है बेटा, ध्यान से सुनो, हमें गिवन है थर्ड टर्म, थर्ड टर्म बेटा ए थ्री होता है, थर्ड टर्म हमें दिया गया है ट्वेंटी फोर, ठीक है। और हमें गिवन है सिक्स्थ टर्म ए सिक्स होता है बेटा, कितना दिया गया है ए सिक्स, वन नाइनटी टू, ठीक है। और हमें पूछा गया है टेंथ टर्म निकालो, मतलब आपको ए टेन निकालना है, A ten is equal to question mark, ये निकालना है आपको। ए टेन कैसे निकलेगा, what is the formula of A ten? ध्यान से सुनना, अगर हमें ए टेन निकालना है तो ए टेन का फॉर्मूला पता होना चाहिए। भाई साहब ए एन का फॉर्मूला क्या होता है? ए एन का फॉर्मूला जीपी में होता है ए आर की पावर एन माइनस वन, ये होता है। डन सर। अब टेन रखना है तो ए एन की जगह टेन रखा तो यहां भी एन की जगह टेन रखना पड़ेगा, ए आर की पावर टेन माइनस वन मतलब नाइन। बेटा अपन को ये सॉल्व करना है। अगर हमने ये सॉल्व कर लिया बच्चा तो हम आराम से अपना टेंथ टर्म निकाल सकते हैं। ये कैसे सॉल्व करेंगे? जब तक हमारे पास ए नहीं होगा, आर नहीं होगा, हम ए टेन नहीं निकाल पाएंगे। तो मेन खेल है ए और आर ढूंढना। ए नहीं है, फर्स्ट टर्म नहीं है, आर नहीं है, कॉमन रेशियो नहीं है। चलो कैसे निकालेंगे आओ देखते हैं, ठीक है। <clears throat> ध्यान से सुनना। ए थ्री क्या होगा सर? ए थ्री अगर मैं यहां थ्री लिख दूं तो मुझे यहां भी थ्री लिखना पड़ेगा। ए थ्री होगा ए आर की पावर थ्री माइनस वन मतलब टू, ए आर की पावर टू। तो बेटा ए थ्री क्या होगा बच्चा? ए थ्री होगा ए आर की पावर थ्री माइनस वन मतलब टू। ए थ्री बेटा ट्वेंटी फोर है, ए थ्री ए आर की पावर टू है, तो अपन क्या लिखेंगे? ए आर की पावर टू, ये भी ए थ्री का ही फॉर्मूला है, ट्वेंटी फोर भी ए थ्री ही है, दोनों को इक्वल लिख देंगे। ये बनी बेटा इक्वेशन नंबर वन। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। नेक्स्ट ए सिक्स क्या है सर? ए सिक्स, अगर मैं ए सिक्स यहां सिक्स लिखूंगा तो यहां भी सिक्स आएगा। ए आर की पावर सिक्स माइनस वन मतलब फाइव, ए आर की पावर फाइव। तो ए सिक्स क्या आया बेटा? ए सिक्स आया ए आर की पावर फाइव। अब सर ए सिक्स ये भी है, ए सिक्स ये भी है, तो ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो अपन कहेंगे बेटा ए आर की power five is equal to one ninety two. This is equation number बच्चा टू। देखो क्वेश्चन का पैटर्न, क्वेश्चन को समझो कि कैसे किए जाते हैं। अब हम क्या करें सर? अब हमें बस एक छोटू सा काम करना है और वो छोटू सा काम ये है कि हमें इन इक्वेशंस को डिवाइड करना है। अगर हम इन इक्वेशंस को डिवाइड कर सके तो यकीन मानो खेल खत्म, पैसा हजम। कैसे? अब किस इक्वेशन से किस इक्वेशन को डिवाइड करेंगे? ये बेटा जिसमें आर की पावर बड़ी हो, आर की पावर फोर, आर की पावर टू, आर की पावर फाइव, आर की पावर टू, ये बड़ी है, तो अपन क्या करेंगे? अपन इक्वेशन नंबर टू से टू को डिवाइड करेंगे, जो जिसमें आर की पावर बड़ी है उसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो जैसे ये काम करने पे आए अपन, ये काम जैसे ही करने पे आए बच्चा ध्यान से सुनना, L H S L H S divide हो जाएगा, मतलब दिस अपॉन दिस। तो एल एच एस है बेटा ए आर की पावर फाइव, ठीक है, अपॉन एल एच एस है ए आर की पावर टू, ठीक है सर, इक्वल टू, अब इसका एल एच एस अपॉन इसका आर एच एस, इसका आर एच एस अपॉन इसका आर एच एस बनता one ninety two upon twenty four, one ninety two upon twenty four. कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर, ठीक है, डन सर। <clears throat> अब यहाँ पर हमने काटा पीटी शुरू कर दी, ए से ए कट गया, आर की पावर फाइव अपॉन आर की पावर टू, बेसिस दोनों सेम है, आर और आर, और डिवीजन में है, पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएँगी, तो हमें क्या मिलेगा, आर की पावर बेटा फाइव यानी फाइव माइनस टू सब्ट्रैक्ट हो जाएँगी, पावर डिवीजन में है ना, और बेटा ये एट आ जाएगा, क्या आ जाएगा eight, one ninety two upon twenty four is eight, divide करके देख लेना, ट्वेंटी फोर एट वन नाइनटी टू होता है। ये आया बेटा हमारे पास क्या, R cube is equal to eight, ठीक है, आर से क्यूब हटाएँगे बेटा तो सामने वाला क्यूब रूट में चला जाएगा, जिसको अपन कुछ ऐसे लिखेंगे, और एट जो है two into two into two होता है, तो आर क्या आ गया बेटा, आर आ गया हमारा क्यूब रूट एट, मतलब सर क्यूब रूट एट का मतलब है sir two into two into two, और क्यूब रूट में से वही चीजें बाहर आती हैं जो तीन बार आ जाए मल्टीप्लाई में, तो टू बेटा बाहर आ जाएगा, आर क्या आ गया दोस्त, आर आ गया टू, कॉमन रेशियो आ गया टू। अभी आर आया बस, <clears throat> आर नहीं सर हमें ए भी चाहिए, अब ए कैसे आएगा, सिंपल है बेटा भाई, या तो इक्वेशन वन में रख दो आर की वैल्यू, या टू में रख दो, ए आ जाएगा। तो अपन क्या करेंगे, अपन इक्वेशन नंबर वन में रख देंगे, वो छोटी है, तो अपन लिखेंगे बेटा putting, putting r is equal to two, कहाँ पर, इन इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, r is equal to two को अपन इक्वेशन नंबर वन में पुट कर रहे हैं, क्या होगा, ये है तो ए आर की पावर टू मतलब बेटा टू की power two is equal to twenty four, two की पावर टू फोर है तो a is equal to twenty four, बेटा ये फोर है मल्टीप्लाई में तो यहाँ आके डिवाइड करेगा, ए कितना आया बच्चा, ए आ गया सिक्स, ए कितना आ गया बच्चा, ए आ गया सिक्स, ये अपन ने उठा के यहाँ रख दिया, ठीक है। तो अब अपन यहाँ पर आ जाएँगे सर, देयरफॉर ए आ गया बेटा हमारा सिक्स, आर आ गया बेटा हमारा टू, बस इन दोनों की मदद से हम ए टेन यानी कि हमें जो क्वेश्चन दिया था वो हम सॉल्व कर सकते हैं। Therefore A ten is equal to A R की पावर टेन माइनस वन मतलब नाइन, तो सर ए क्या है बच्चा, ए है सिक्स, आर क्या है बच्चा टू, टू की पावर नाइन, सिक्स इंटू टू की पावर नाइन होता है बेटा जी फाइव वन टू, कितना होता है फाइव वन टू, मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी, सिक्स वन ज़ा सिक्स और वन सेवन, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, आंसर आ गया बेटा A ten is three zero seven two, this is our answer, ठीक है, ये हमारा आंसर आ गया। क्वेश्चन या एग्जाम्पल नंबर सिक्स हमने कंप्लीट कर लिया है बेटा। Moving on to next example number eight, eight नहीं सेवन, चलो भाई आगे चलते हैं, एग्जाम्पल नंबर सेवन, इसको इरेज करते हैं सर जी। ये रहा example number seven, find the sum of. अब सम की बात आ गई बेटा, सम के लिए मैं आपको बता दूं फॉर अ जीपी, ध्यान से सुनना बेटा, जीपी में ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में हमें क्या इंपॉर्टेंट चीज हो सबसे पहले लिखनी पड़ती है बेटा, ए लिखो और आर लिखो। ए बोले तो फर्स्ट टर्म, आर बोले तो कॉमन रेशियो, ये तो लिखना है, सबसे पहला काम यही होता है, ठीक है सर। अब जीपी में अगर आपको सम ऑफ एन टर्म्स निकालना है, sum of n terms, sum of n terms from starting, तो बेटा आपको ध्यान रखना है ये डिपेंड किस पे करता है, आर पे। ये आर पे डिपेंड करता है सर, किस पे डिपेंड करता है, आर पे। सम ऑफ एन टर्म्स, इसका मतलब एस एन हमें निकालना है और एस एन एक्चुअली आर पे डिपेंड करता है। मैं यहां लिख देता हूं, ऑल्दो मैं समझा चुका हूं ये चीजें आपको। <clears throat> किस पे डिपेंड करता है sir, depends, depends on R, R के नेचर पे, यानी कॉमन रेशियो जो आर है वो उसके नेचर पे डिपेंड करता है एस एन, क्योंकि एस एन के तीन फॉर्मूले हैं। चलो आज बच्चों तीनों फॉर्मूले आपको बताए जाएं, क्योंकि हमें यहां पर लगाना पड़ेंगे तो आपको बताना पड़ेगा पहले कि कौन से फॉर्मूले लगाना है और क्यों। तो सर सबसे पहला फॉर्मूला एस एन का सबसे छोटा और सबसे इजी है, एन इंटू ए, सबसे आसान है एन इंटू ए। ये तब लगेगा बेटा जब हमारा कॉमन रेशियो जो आर हम निकालेंगे वो वन आएगा। अगर r is equal to one है तो आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना है सम ऑफ एन टर्म्स में, ठीक है। <clears throat> अगर r इक्वल टू वन नहीं है तो ये फॉर्मूला नहीं लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट फॉर्मूला है S N is equal to, बेटा ध्यान से सुनो, ए ब्रैकेट वन माइनस आर की power n upon bracket close upon one minus R. तीसरा भी लिख देता हूं मैं, तीसरा थर्ड है बेटा, इसी का जस्ट उल्टा, रेसिप्रोकल नहीं उल्टा, मतलब ऐसा ए, ये आर की पावर एन पहले आ जाएगा, r raise to the power n minus one upon r minus one. अब ध्यान से सुनना जी सर, ध्यान से सुनना, ये कब लगेगा, ये तब लगेगा बेटा जब आर जो है छोटा होगा वन से, जो आर है वो वन से स्मॉल होगा, r is smaller than one. और ये होगा बेटा अगर आपका r common ratio greater than one निकला तब ये लगेगा। तो ये तीन फॉर्मूले बेटा जो आपको बाय हार्ट याद होने चाहिए। अब हम हमारे क्वेश्चन या एग्जाम्पल पे चलते हैं। एग्जाम्पल कह रहा है बेटा find the sum of first n terms and first five terms, यानी दो क्वेश्चन है, हमें पहले सम ऑफ एन टर्म्स निकालना है यानी एस एन निकालना है, और फिर हमें sum of five terms, sum of first five terms यानी एस फाइव निकालना है। These are the two questions जो हमें करने हैं। चलो कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारी सीरीज दी है बेटा, प्लस लगा के दिया ना बीच में, तो सीरीज है ये, अब अरिथमेटिक प्रोग्रेशन की सीरीज है, तो अरिथमेटिक सीरीज दी, सॉरी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन की सीरीज है भैया। यहां लेट करना पड़ेगा हमें, let A be the first term, let A be the first term, ठीक है, and R be the common ratio, R be the common ratio, ठीक है, डन सर। ठीक, तो यहां पर जरा Series को देखो, Series को देखो, फर्स्ट टर्म क्या है। अगर हम फर्स्ट टर्म ए देखें तो one plus two upon three plus four upon nine, तो पहला टर्म बेटा वन है। पहला टर्म क्या है सर, वन, तो A is equal to one. R बोले तो कॉमन रेशियो, और कॉमन रेशियो कैसे निकलता है सर, इजी है, किसी भी टर्म को उसके पीछे वाले से डिवाइड कर दो। मतलब अगर हम देखें तो पहला टर्म है यहां वन, दूसरा टर्म दिया गया है टू अपॉन थ्री, बीच में प्लस लगा ना, तीसरा टर्म दिया गया है फोर अपॉन नाइन। अब अगर हमें आर निकालना है कॉमन रेशियो, तो आप इसको इससे डिवाइड कर दो। कॉमन रेशियो क्या कहता है कि सर आप कोई भी टर्म को डिवाइड कर दो उसके पीछे वाले से। तो हमने क्या करा, टू अपॉन थ्री को डिवाइड कर दिया बेटा वन से, तो आर टू अपॉन थ्री ही आया। आर क्या आया, टू अपॉन थ्री। अब तुम्हें कंफ्यूजन हो तो तुम इसको डिवाइड कर लो इसके पीछे वाले से, फोर अपॉन नाइन को डिवाइड कर लो बेटा उसके पीछे वाले टू अपॉन थ्री से, तब क्या आएगा सर जी, टू अपॉन थ्री से डिवाइड करोगे तब क्या आएगा बेटा, ये भी टू अपॉन थ्री ही आएगा। ठीक है, जैसे ये फोर बाय नाइन को अपन उसके पीछे वाले टू बाय थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा सर जी, देखो जल्दी से देखते हैं। थ्री से ये कटेगा थ्री टाइम्स, ठीक है, टू से ये कट हो जाएगा टू टाइम्स, तो क्या आया देखो टू अपॉन थ्री आ गया ना, हाँ सर आ गया। तो यहां हम समझ गए सर आर कितना आया बेटा हमारा, आर आ गया टू बाय थ्री। अब जो आर टू बाय थ्री है, पहले ये बताओ क्या आया, वन आया, वन से ज्यादा आया कि वन से कम आया, क्या आया? तो सर आर जो टू बाय थ्री है, टू बाय थ्री बेटा एक प्रॉपर फ्रैक्शन होता है। प्रॉपर फ्रैक्शन में क्या होता है, ऊपर छोटा नीचे बड़ा नंबर होता है। और प्रॉपर फ्रैक्शन हमेशा याद रखना वन से छोटा माना जाता है। Two upon three is smaller than one, obvious सी बात है। तो हमें आर क्या मिला सर, आर हमें मिला स्मॉलर देन वन। और अगर आर स्मॉलर देन वन है तो बेटा हमारा फॉर्मूला ये चलेगा सम का। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। तो यहां लिखता हूं बेटा मैं sum of n terms is equal to a bracket, sir one से छोटा है आर, तो वन माइनस आर की power n upon one minus r. Done, clear है? हाँ सर क्लियर है। आओ वैल्यूज रखते हैं, ठीक है, let us put the values now. तो सर जी ए, क्योंकि हमें एस एन निकालना है, पहले ये निकालना है, ठीक है, डन सर। एन की जगह एन रहेगा, कोई चेंजेस नहीं आएंगे। ए, ए क्या है बेटा, ए वन है, ठीक है, one bracket one minus r की पावर एन, आर क्या है बच्चों, आर हमारा टू बाई थ्री आया, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करते हैं, वन ब्रैकेट, ठीक है, <clears throat> वन माइनस One minus r is two by three, two by three की पावर, ध्यान से सुनना जी sir, n bracket close upon one minus r, upon one minus r का मतलब है टू बाई थ्री। इसको सॉल्व करेंगे तो बेटा कितना आएगा, थ्री माइनस टू यानी वन अपॉन थ्री आएगा, ये वन अपॉन थ्री आएगा, ठीक है सर। तो यहां लिखते हैं वन इंटू दिस, तो ये तो वही रहेगा ऊपर, one minus two by three की पावर बेटा एन अपॉन नीचे बेटा अपना क्या आएगा वन बाई थ्री है, इसका एलसीएम लेके सॉल्व कर लेंगे तो ये आएगा वन बाई थ्री। अब ये थ्री टॉप पे चला जाएगा सर, तो ये आंसर हमारा क्या बनेगा, three into one minus two by three की power n, and this is our answer. यही हमारा पहला आंसर हो गया, this is our first answer. Clear है? हाँ सर। ये क्या आया बेटा, एस एन आ गया, which is actually a bracket one minus r की power n upon one minus r, r की जगह टू अपॉन थ्री लिखा, ए की जगह वन लिखा, तो this will be same, but ऊपर ऊपर बेटा ये सॉल्व नहीं हो पाएगा, टू अपॉन थ्री की पावर एन वन माइनस ये सॉल्व नहीं हो पाएगा, ध्यान रखना। हाँ नीचे हो जाएगा वन माइनस आर, तो three minus two is one upon three, three ऊपर गया, थ्री मल्टीप्लाई, ये हमारा आंसर आ गया। इसको जल्दी से कॉपी कर लो। अब अपन चलेंगे एस फाइव निकालने। क्या सर एस फाइव, तो I just want to erase this, मैं इसको इरेज करना चाहता हूं। वैसे एस फाइव डायरेक्टली भी आ सकता, एस एन आया ये, अगर मैं इसमें एस फाइव रखूंगा तो मैं यहां भी फाइव रख दूंगा, पूरा आंसर सेम आ जाएगा। मैं बताता हूं कैसे, ध्यान से सुनना जी सर। यहां पर अगर मैं तुमसे कहूं एस एन क्या आया, एस एन छोटा सा लिखता हूं मैं, सम ऑफ एन टर्म्स जो है सर हमारा ये आया three bracket one minus two by three की पावर एन, ठीक है, one minus two by three की पावर एन, सर ये आया हमारा क्या एस एन, ठीक है, यानी फर्स्ट वाला टर्म। अब मैं इसको कर रहा हूं इरेज, ठीक है सर कर दो, ठीक है बेटा। अपन नेक्स्ट एस फाइव जो है वो इसकी ही मदद से निकाल सकते हैं, इसी की हेल्प से। कैसे सर अभी बताता हूं। देखो अगर मैं आपसे कहूं एस फाइव निकालो, एस फाइव, तो एस एन का एक्सप्रेशन ये है, यहां एन की जगह फाइव, तो यहां एन की जगह फाइव, तो ये क्या हो जाएगा three bracket one minus two upon three की पावर फाइव, टू अपॉन थ्री की power n is actually five, bracket close, खत्म। सॉल्व करो तो इसको सर, इसको सॉल्व करेंगे ये क्या आएगा थ्री ब्रैकेट बेटा ये आएगा वन अपॉन वन माइनस, ठीक है, टू की पावर फाइव, टू टू सा फोर, टू सा टू, टू सा फोर, टू सा एट, टू सा सिक्सटीन, टू सा थर्टी टू, थर्टी टू आएगा सर, ठीक है, अपॉन थ्री की पावर फाइव, थ्री थ्री सा नाइन, नाइन सा एटी वन और थ्री एट सा twenty four, two forty three, two forty three, ठीक है, डन सर। एलसीएम लेंगे बेटा तो two forty three minus thirty two upon two forty three, into three, ठीक है, सॉल्व कर दें। थ्री से ये गया थ्री एट जा थ्री वन जा, तो एट्टी वन आया, और इसमें से two two one one, two one one, two one one upon eighty one, two one one upon eighty one, ये बेटा हमारा सम ऑफ फाइव टर्म्स आ गया S five. So S N is this, इसका आंसर बेटा ये है, इसका आंसर बेटा ये है। अब तुम्हें अगर इस वाले एक्सप्रेशन से एस एन जो आया था इससे एस फाइव नहीं निकालना है तो एस फाइव डायरेक्टली भी निकाला जा सकता है अपने खुद के फॉर्मूले से। कैसे सर, अभी बताता हूं। देखो ये अपन यहां लिख देते हैं <clears throat> डन सर, ये तो अपन ने लिख ही दिया, ठीक है। तो अपना आंसर आया two one one upon eighty one. क्या आया सर जी, ऊपर लिख देता हूं मैं, two one one upon eighty one, two one one upon eighty one. अब कई बच्चों को यहां ऐसे आंसर नहीं निकालना है सर, इससे नहीं निकालना है मुझे, ऐसे आंसर नहीं, ये निकाल दिया अलग रख दिया, अब मुझे एस फाइव अलग ताजा ताजा निकालना है। तो एस फाइव अलग ताजा ताजा अपन कैसे निकाल सकते हैं सर, सिंपल है, कोई बड़ी बात नहीं है sir. S five, S five, S N का फॉर्मूला क्या लगेगा सर, आर हमारा वन से छोटा है, आर हमारा वन से छोटा है तो लगेगा A bracket one minus R की power N upon one minus R. Done है सर, हाँ। तो एस एन, एन का मतलब बेटा हमें सम ऑफ कितना, फाइव टर्म्स निकालना है, फाइव, ठीक है। ए हमारा वन ऑलरेडी है ही, है ना, ए तो वन है, अपन ने लिख ही लिया, ए वन है, ठीक है। ब्रैकेट वन माइनस आर की पावर एन, वन माइनस, ध्यान से सुनना बेटा जी सर, वन माइनस आर बेटा टू अपॉन थ्री है, ठीक है सर, उसकी पावर एन, एन तो यहां फाइव चल रहा है तो उसकी पावर फाइव होगी, upon one minus five, A one minus R है, वन माइनस एन थोड़ी ना है, वन माइनस आर, आर का मतलब बेटा हमारा टू अपॉन थ्री है, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, ये आएगा वन अपॉन थ्री, क्या आएगा बेटा नीचे वन अपॉन थ्री आएगा, इसको नीचे ये पूरा वन अपॉन थ्री आएगा, ठीक है सर, वन अपॉन थ्री आया। अब ये थ्री इधर चला जाएगा तो थ्री वन जा थ्री, तो बेटा ये हट जाएगा पूरा, थ्री वन जा थ्री ये हट जाएगा, यहां सिर्फ थ्री आएगा, यही तो आया। देखो three yes one yes minus yes two upon three की पावर एन, एन की जगह फाइव, एन की जगह फाइव, वही आया। इसको फिर से सॉल्व करेंगे बेटा, आंसर अपना two one one upon two one one upon eighty one, हाँ two one one upon eighty one ही आएगा। जैसे करना हो वैसे कर लो। We are done with example number seven. अब मैं बेटा इसको क्लोज कर रहा हूं, हमारा ये सेशन चार एग्जाम्पल वाला खत्म हो गया है। अब आपको नेक्स्ट मिलेगा एट नाइन टेन इलेवन, यानी कि चार examples के अच्छे डीप सोल्यूशन और एट नाइन टेन इलेवन, ठीक है। उसके बाद फिर हम ज्योमेट्रिक मीन समझेंगे क्या होता है, ज्योमेट्रिक मीन में दो तीन examples देखेंगे, फिर हम एक्सरसाइज पॉइंट टू पर चल सकेंगे। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, ऐसे ही Magnet Brains के साथ पढ़ते रहो, बने रहो, क्योंकि Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है 100% free of cost high quality educational videos of K twelve यानी किंडरगार्टन से लेकर class 12 English medium CBSE board all subjects की डिटेल और बढ़िया वाली पढ़ाई इसी चैनल पर वीडियोस के फॉर्म में। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे आपको तो क्लास वाइज और सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट बिल्कुल अपडेटेड मिलेंगी। इसी इसी के साथ बेटा अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व के हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स जो यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड में पढ़ रहे हैं, उनको हम Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर free of cost high quality education provide कराने का काम कर रहे हैं। और अगर आपको नोट्स की आवश्यकता है तो आप हमारी वेबसाइट या एप्लीकेशन चेकआउट करो। वेबसाइट है www.magnetbrains.com। एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। क्लास सिक्स से class 12 English medium and Hindi medium all subjects के बढ़िया वाले एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में वेट कर रहे हैं आपका, ताकि आप आएं, उन्हें डाउनलोड करें और उनसे पढ़ाई करें। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.